हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब आप अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। सो तो हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना सेकंड चैप्टर padarthvigyanpaper 2 का, जो कि आपका आप्तोपदेश प्रमाण। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्वेश्चन आ जाते हैं यहाँ से भी। और स्टार्ट करने से पहले आपके साथ एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। अगर हमारे वीडियो को आप देख रहे हैं यूट्यूब पे तो हमारे आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, जो कि है bams Medico नाम से, जहाँ पर आपको सभी वीडियो लेक्चर प्लस इसके नोट्स मिल जाएंगे। ठीक है, सभी के लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, तो आप वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहले आप्तोपदेश प्रमाण की परिभाषा क्या होती है, मैं आपको कुछ, मैंने जब फर्स्ट चैप्टर पढ़ाया तो मैंने बताया था, जब हमने परीक्षा के बारे में पढ़ रहे थे कि प्रत्यक्ष अनुमान और आप्तोपदेश परीक्षा बताई गई है। तो आप्त पुरुष क्या होते हैं? आप्त पुरुष मान कर चलो आप एक तरीके से ऋषि मुनि या फिर हमारे आचार्य, ठीक है। सो वो क्या है कि वो आचार्य हैं, ऋषि मुनि, वो कैसे हैं? उनके देखो, उनके अंदर ना तो किसी चीज़ की इच्छा है, ना किसी से द्वेष है, ना लालच है, ना घृणा है, और उन्हें सब चीज़ का ज्ञान रहता है। ठीक है, तो जैसा वो बोलते हैं वैसा हमें उनका आचरण करना चाहिए, तो हम क्या रहेंगे, निरोगी रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। तो यही चीज़ें हैं इसमें, इस चैप्टर में। तो जो उन्होंने बोला है हमारे आचार्यों ने, आप्त पुरुषों ने, उसका अगर हम पालन पोषण करेंगे, ठीक है, तो हमें जो है डिसीज़ वगैरह नहीं होंगी। और हम कैसे कैसे पेशेंट की परीक्षा कर सकते हैं, ठीक है, हर एक चीज़ उन्होंने बता रखी है, तो वो इस बारे में बताया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। सबसे पहले बात करते हैं परिभाषा की। क्या बोला गया है? आप्त पुरुषों के वचनों को आप्तोपदेश कहा जाता है। सिंपल सी डेफिनेशन है। अब देखो, ये सारे बच्चे ऐसे होंगे जो सोच रहे होंगे कि सर कितना कंटेंट हमें लिखना पड़ेगा और आप थोड़ा कम बताते हो। तो देखो, कंटेंट आपके लिए मैं सफिशिएंट लेके आता हूँ जितना मैं आपको लिखवाता हूँ, क्योंकि ये मैंने खुद भी लिखा है और खुद मैंने टॉप किया है। तो जो भी मैं आपको बोलूँगा बताने के, वो आपको याद करना पड़ेगा। जितना कंटेंट दे रहा हूँ उतना आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए। कई कई आपने देखे होंगे अदर भी पढ़ाते हैं कि बहुत सारा कंटेंट डाल देते हैं आधा आधा एक एक घंटे का। तो देखो, इतना टाइम किसी के पास नहीं होता है इतना सारी चीज़ें पढ़ने के लिए। हमें जो है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन चाहिए, ना कि क्वांटिटी। क्वालिटी अगर आप लिखोगे अच्छे मार्क्स आपके आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर एग्जामिनर जब कॉपी चेक करता है तो उसका इतना टाइम नहीं रहता है कि वह फालतू के पेजों को पढ़े एक्स्ट्रा। ठीक है, तो जितना आप कंटेंट लिखो अच्छा लिखो और राइटिंग का आप विशेष ध्यान दो ताकि जो आपके मार्क्स है वो अच्छे आ सकें। ठीक है, तो कोई घबराने की बात नहीं है, मैं आपके साथ हूँ, हर तरीके से आपकी मदद करूँगा। ठीक है, तो टेंशन की कोई बात नहीं है, जितना बताता हूँ बस उतना पढ़ते चलो और आराम से याद हो जाएगा। बाकी का टाइम अपना क्लिनिकल प्रैक्टिस में दो। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। एक और यहाँ पर पॉइंट क्या लिखा है, आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष और अनुमान, इन तीन परीक्षाओं में सर्वप्रथम आप्तोपदेश से ज्ञान होता है, तत्पश्चात प्रत्यक्ष और अनुमान से ज्ञान होता है। कह रहे हैं कि हमने फर्स्ट चैप्टर में प्रत्यक्ष, अनुमान और आप्तोपदेश पढ़ा था, तो उनमें नंबर फर्स्ट पे हमारा क्या आता है, आप्तोपदेश। पहले हम आप्तोपदेश से बताए गए जो विधियां हैं उनसे हम ज्ञान प्राप्त करेंगे, उसके बाद हम प्रत्यक्ष और अनुमान में जो भी चीज़ें बताई गई हैं उनको सीखने के बाद हम ये चीज़ें करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे लक्षण आते हैं चरक संहिता के अनुसार। तो मैंने आपको बताया था लक्षण या फिर परिभाषा एक ही बात है, हर बार हर लेक्चर में बोलते आ रहा हूँ मैं ये चीज़, ठीक है। तो चरक संहिता ने क्या बताया हुआ है कि आप्तोपदेश किससे होते हैं, तो बस आपको यही डेफिनेशन याद रखनी है। तप और ज्ञान के बल से जो रज और तम से मुक्त हो गए हों। रज और तम हमारे क्या होते हैं, मानसिक दोष होते हैं, ठीक है। जिन्होंने तपस्या से अपने ज्ञान से जो रज और तम से मुक्त हो गए हों, यानी कि ऐसे काम जो भी हमारे बुरे कर्म होते हैं, ठीक है, बुरे फल होते हैं, वो हमारे बुरे कर्म से मिलते हैं। कौन करवाता है, रज और तम करवाता है, ठीक है। अपने अभी आप फर्स्ट ईयर में पढ़ोगे क्रिया शरीर के अंदर, जहाँ पर राजसिक और मानसिक प्रवृत्तियाँ बताई गई हैं, जिसमें राक्षस वगैरह जो पिशाच वगैरह की योनियाँ हैं वो आती हैं। तो ऐसे पुरुष जो तप और ज्ञान के बल से कैसे हो गए, रज और तम से मुक्त हो गए हों, जिनको भूत भविष्य और वर्तमान का ज्ञान रहता हो, ठीक है। कोई आपने ऐसे ऋषि मुनि वगैरह देखे होंगे कि उनको पता रहता है कि कल आपके साथ क्या होने वाला है, या फिर आपके साथ मान के चलो क्या घटना होने वाली है, पास्ट में क्या हुआ, तो उनको सब चीज़ का ज्ञान रहता है, सब चीज़ का नॉलेज रहता है, ठीक है। तथा जिनकी ज्ञान शक्ति कभी नहीं रुकती है, और उनकी जो ज्ञान शक्ति है मतलब उनका जो ज्ञान है वो कभी नहीं रुकता है, दिन ब दिन बढ़ता ही रहता है, ठीक है। ऐसे व्यक्तियों को आप्त, शिष्ट या विबुद्ध कहा जाता है। तो इसके ये पर्यायवाची हैं, ठीक है, आप्त, शिष्ट और विबुद्ध, तो पर्यायवाची इसके ये हो गए। और क्या बोल रहे हैं, इन आप्त पुरुषों के वचन संदेह रहित होते हैं। तो मतलब ये जो बोलते हैं उसमें हमें संदेह नहीं करना चाहिए कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, क्योंकि वो हमारे संदेह रहित होते हैं। और क्या करते हैं, आप्त पुरुष सदा सत्य बोलते हैं। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, हमेशा ही सत्य बोलेंगे आपसे, इसलिए उनके वचन हमें मानने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसका डेफिनेशन था आचार्य चरक के अनुसार, और सिंपल सा एकदम क्या था कि तप और ज्ञान से जो मुक्त हो गए और रजोत्तम से, भूत और इसका ज्ञान रहता है जिसको, इनकी ज्ञान शक्ति कभी रुकती नहीं है। ऐसे पुरुषों को आप्त, शिष्ट या विबुद्ध कहा जाता है। और इनके वचन जो है कैसे होते हैं, संदेश रहित होते हैं, और ये हमेशा सत्य बोलते हैं। अब देखो इसके बाद हम बात करते हैं भेद की, कितने भेद बताए गए हैं। तो यहाँ पर दो टाइप बताए गए हैं। नंबर फर्स्ट है लौकिक और नंबर सेकंड है अलौकिक। थोड़ा आपको सुनने में अजीब सा लग रहा होगा, ठीक है। तो लौकिक और अलौकिक, पर जैसा है आपको वैसे ही याद रखना है। लौकिक मतलब क्या होता है? लौकिक पुरुषों के वचनों को लौकिक आप्तोपदेश कहते हैं, और जो वेद के वाक्यों को अलौकिक आप्तोपदेश कहते हैं। मतलब कि जो हमारे पुरुष हैं, जैसे ऋषि मुनि हो गए, ये हमारे क्या हैं, ये लौकिक हो गए। और अलौकिक मतलब क्या हुआ कि जो भी हमारे वेदों में जो भी चीज़ें बताई गई हैं वो हमारे क्या हो गई, अलौकिक हो गई। उनमें जो भी ज्ञान है वो हमारा कैसा हुआ, अलौकिक ज्ञान हुआ, ठीक है। अब देखो हमने पढ़ा था कि हमारा इसका क्या मीनिंग है, क्या हम क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो देखो अब इसका मीनिंग यहाँ पर निकल के आता है कि जो हमारा आयुर्वेद है उसमें क्या महत्व है, क्या अनु मतलब कि हम पढ़ रहे हैं आप्तोपदेश, क्या मतलब है उनका पढ़ने का, कुछ तो कहीं ना कहीं तो कोई, कोई ना कोई तो कनेक्शन हो गई। तो देखो क्या होता है कि जो ये पुरुष हैं आप्तोपदेश या फिर जो भी हमारी संहिताओं में वेदों में लिखा है, तो उसमें क्या है ना, हर एक रोग के गुण, लक्षण, कर्म, संप्राप्ति, ठीक है, उनके विभिन्न टाइप लिखे हुए हैं। तो ये नॉलेज कहाँ से आती है, उनको पता है इसलिए उन्होंने लिख रखे हैं वहाँ पे। तो और हम जब उनको पढ़ेंगे तभी तो हम कुछ सीखेंगे कि हाँ अगर ये रोग है तो इसमें हमें ये परीक्षा करनी है, इसके ऐसे गुण हैं, इसके ऐसे कर्म हैं, इसके ऐसे सिम्टम हैं, इसके ऐसे साइंस है, इसकी ये परीक्षा है। और परीक्षा के बाद रोग को फाइनल करके उसके बाद हम ट्रीटमेंट पे जाते हैं। तो उन्होंने क्या बोला है कि रोग की परीक्षा करते समय ऐसे प्रकोपों वाला, यानी कि कौन सा दोष उसमें प्रबल है, ऐसी प्रकृति वाला, ऐसे कारणों वाला, किस कारण ऐसे हैं, इसमें ये प्रकृति है, इसका स्वरूप ऐसा है और इसकी जो वेदना है वो ऐसी है, पेन हमारा एक स्टेबल है, रेडिएट कर रहा है, क्या चीज़ है, और ऐसे उपद्रवों मतलब कि उसकी कॉम्प्लिकेशन, ऐसी क्षय वृद्धि वाला, ऐसे भविष्य वाला, ऐसे नाम वाला आदि इस प्रकार की चिकित्सा इसकी होगी। ये हम किससे जानते हैं, आप्तोपदेश से जानते हैं। अब देखो संहिताओं में वेदों में सब कुछ लिखा हुआ ना कि इस, अ, हमारे इस वाले रोग की ऐसे प्रकोपक कारण होंगे, ऐसे इसकी प्रकृति होगी, ऐसे संप्राप्ति होगी, ऐसा इसका स्वरूप होगा, ऐसी इसकी वेदना होगी, ठीक है, ऐसे उसके उपद्रव होंगे और कौन-कौन से कार्य करने से उपद्रव बढ़ेंगे घटेंगे, और भविष्य में ये क्या साध्य है क्या असाध्य है, ठीक है, इसका क्या नाम रखना चाहिए, और फिर उसके बाद उसकी चिकित्सा बताई गई है। तो ये किससे ज़्यादा संभव हो जाती है, आप्तोपदेश से, ठीक है, आप्तोपदेश से ही इस चीज़ के बारे में जाना जाता है, ठीक है। तो हमारा ये आप्तोपदेश का छोटा सा टॉपिक यहीं पर फिनिश होता है। अब हम बात करते हैं शब्द के बारे में, जो आपके टॉपिक इसमें दिया हुआ है शब्द के बारे में। सो आपके सिलेबस में दिया हुआ है शब्द और उसके लक्षण और प्रकार, ठीक है। सो यहाँ पर देखो हमने डेफिनेशन लिख रखी है और इसके प्रकार लिख रखे हैं। पाँच मार्क्स में आपसे एकदम सिंपल सा क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा, ठीक है, बिल्कुल इजी, बस ये आएगा कि शब्द और उसके प्रकार के बारे में बताइए, ठीक है।
सो स्टार्ट करते हैं। क्या बोला है? वर्णों को मिलाने वाले समूह को शब्द कहते हैं। अब वर्ड आपको पता ही है क्या होते हैं वर्ड, वॉवेल्स, अक्षर, जब इनको एक साथ मिलाते हैं तो इनको शब्द कहते हैं। सिंपल सी डेफिनेशन है जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, ठीक है, कि जो हमारे वर्ड हैं या अक्षर हैं इनको मिलाने वाले समूह को शब्द कहते हैं। थोड़ा सा I think इसको बंद करना पड़ेगा मेरे को, डिस्टर्बेंस ना हो। तो देखो जो वर्ड हैं, अक्षर हैं, इनको मिलाने वाले समूह को हम शब्द कहते हैं। और इसकी डेफिनेशन क्या दूसरे तरीके से हम उसको बोल सकते हैं कि जो हमारा अक्षर है, अक्षर हैं जो हमारे, ठीक है, उनके समुदाय को शब्द कहा जाता है। दो डेफिनेशन है, आपको एक याद रख लेनी है, कौन सी छोटी सी एकदम सी चुन्नू मुन्नू सी, तो आपको याद रखनी है।